Hello everyone, welcome to all on my YouTube channel. I hope आप बहुत अच्छे होंगे, आपकी जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो अभी आपका जो रिसेंटली रिजल्ट आया है इसके अंदर क्या काफ़ी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और काफ़ियों का नहीं भी हुआ है। तो जिनका सिलेक्शन हुआ है फर्स्ट ऑफ ऑल उन सभी को कंग्रेचुलेशंस, आपने बहुत अच्छी अचीवमेंट ली है, उसके लिए आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। एंड किसी ने जे आर एफ लिया है, किसी ने नेट लिया है जिसको लेक्चरशिप एल एस बोलते हैं। तो जिसने जे आर एफ लिया है वो अपना इनरोलमेंट करवाइए, पी एच डी के लिए प्रिपेयर किए, क्योंकि आपको जे आर एफ करते ही आपको क्या है स्टाइफन मिलती है। एंड जिसने एल एस लिया है उन्हें क्या करना है, या तो गवर्नमेंट असिस्टेंट प्रोफेसर की प्रिपरेशन करनी है या फिर किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट में आप टीचिंग करवा सकते हैं किसी भी कॉलेजेस में, ठीक है। तो उसके लिए आप एलिजिबल है। एंड जो एल एस की वैलिडिटी है वो आपके लाइफ टाइम तक के लिए है, एंड जो जे आर एफ है उसकी जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम तक नहीं होती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए। एंड जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ है उसको बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, होपलेस नहीं होना है कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ है तो अब हम क्या करें, हमारा तो होता ही नहीं है, हमने इतनी प्रिपरेशन की थी फिर भी नहीं हुआ है। तो ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हर किसी का जो सिलेक्शन है वो फर्स्ट अटैम्प्ट में ही नहीं होता है। बहुत रेयर बच्चे होते हैं जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट में सिलेक्शन होता है। जैसे मेरा था, तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ, मेरा भी फर्स्ट अटैम्प्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ है, मेरा थर्ड अटैम्प्ट में सिलेक्शन हुआ है। फर्स्ट अटैम्प्ट तो अपन को यही लग जाता है कि पैटर्न कैसा आता है, यही सब देखने में ही क्या है अपना वो टाइम निकल जाता है। उसके बाद अपन चीज़ों को समझते हैं, समझना इन the sense upon syllabus को देखते हैं, सारे जो अपने ट्वेल्व या थर्टीन मॉड्यूल या सब्जेक्ट उसमें दिए हुए हैं या फिर यूनिट्स दी हुई है उनको अपन देखते हैं, कितना डेप्थ में अपन को पढ़ना है वो सब एनालिसिस करते हैं। तो ऐसे करने में अपन को क्या पूरा एक साल चाहिए होता है, चाहे कोई कितना ही ब्रिलियंट बच्चा हो जिसके बेसिक्स बहुत ज़्यादा अच्छे क्लियर हो उनका तो अपन कुछ कह नहीं सकते, लेकिन हर बच्चे का जो बेसिक्स है या ब्रिलियंट बच्चा हर कोई बच्चा नहीं होता है, सब मॉडरेट लेवल के ही या ऑन एवरेज जो बच्चे होते हैं वही रहते हैं, क्योंकि हर बच्चा तो आइंस्टीन नहीं बनाना, आपको ये चीज़ तो पता है। तो इसके लिए क्या है, आपको अपने जो बेसिक्स है उसके ऊपर वर्क करना है एंड then आपकी जो थर्टीन यूनिट्स दी हुई है उनके ऊपर आपको फोकस करना है। तो ऐसे नहीं कि आपके, क्योंकि आपके अभी कितनी कुछ तो परसेंटाइल आपकी आई होगी, किसी की नाइन्टी आई है, किसी की नाइन्टी थ्री, किसी की नाइन्टी फाइव, बट वो क्लियर नहीं कर पाया है क्योंकि उसकी कैटेगरी वेरी करी थी, किसी की किसी के थोड़े से परसेंटाइल कम रह रहे हैं। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आपको ज़ीरो से स्टार्ट करना है, क्योंकि आपका इस बार सेकंड अटैम्प्ट होगा, किसी का थर्ड होगा, बट आपको बिल्कुल भी ऐसे नहीं सोचना है कि मेरा थर्ड अटैम्प्ट था, सेकंड था, फिर भी नहीं हुआ है, अब मैं दूंगा ही नहीं, अब तो मैं किस और चीज़ की प्रिपरेशन करना चाहता हूँ। ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आपने अगर इतना टाइम इस चीज़ को दिया है तो छः महीने और छः महीने भी नहीं बचे आपके पास, अब चार महीने ही बचे, चार से हाँ इतने मान सकते हो। तो आपको इतने महीने और प्रिपरेशन करनी है, तो उसके लिए क्या इतना सोचना है, आपको उसी चीज़ के ऊपर फिर से वर्क करना है, बहुत अच्छे से करना है, पहले से भी ज़्यादा ताकत लगानी है आपको, क्योंकि मेहनत कभी भी अपनी बेकार नहीं जाती। आप जो ये सब चीज़ें पढ़ रहे हो आपके रिसर्च में भी काम आएगी, आपकी लेक्चरशिप, अगर आप लेक्चर दोगे कहीं पर भी, अगर आप लेक्चरर बनोगे तो वहाँ भी आपकी ये चीज़ काम आएगी। तो क्या जो भी पढ़ा हुआ रहता है कभी भी वो वेस्ट नहीं जाता है, चाहे आप कुछ भी पढ़ो। आप किसी नॉलेज की बुक पढ़ते हो तो आपको क्या मिलता है, उससे नॉलेज मिलता है, उस नॉलेज को आप किसी तीसरे को भी देने की कोशिश करते हो, ये चीज़ आपको भी पता है, किसी दूसरे को देते हो, दूसरा किसी और को देता है, तो इससे क्या हो रहा है, आपका जो नॉलेज आपने लिया है वो आगे से आगे आपका बढ़ रहा है। इसी तरह से आप सब्जेक्ट का नॉलेज भी लेते हैं तो वो भी क्या है आपका, आपको क्या है बहुत ज़्यादा ज्ञान देता है। तो वो ज्ञान क्या अपन किसी और को देते हैं, किसी तीसरे को, वो किसी और को देता है, तो उससे क्या है हमारे जो नॉलेज है वो स्ट्रांग होता है। तो आपको क्या है छोड़ना नहीं है कुछ भी, आप जहाँ थे आप पहले से तो बेटर है, अब और प्रिपेयर करोगे तो और जो अभी हो उससे ज़्यादा बेटर बनोगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करते रहना है, क्योंकि आपके चार महीने और बाकी है। तो उसके लिए आपको बहुत जी जान लगानी है, जिससे आपका जो पेपर है वो निकल जाए। इस बार आप पक्का क्रैक ही कर लो, क्योंकि ये एग्ज़ाम इतना ईजी तो है नहीं। टॉप इंडिया के टॉप टेन एग्ज़ाम्स में इस एक एग्ज़ाम को एक माना जाता है कि ये भी टॉप टेन के अंदर आती है। तो इसको जो करना है वो हलवा तो है नहीं, थोड़ी मेहनत आपको लगेगी, लेकिन ऐसे नहीं है आप कि किसी दिन तो आप पूरे आठ घंटे पढ़ रहे हैं, किसी दिन दस घंटे पढ़ रहे हैं और किसी दिन आप बिल्कुल ही नहीं पढ़ रहे हैं। ऐसे नहीं करना, आपको कंसिस्टेंसी जिसको बोलते हैं उसको मेंटेन करके चलना है। आपको रोज़ थोड़ा थोड़ा, मतलब पाँच या छः घंटे आपको रोज़ पढ़नी है, या सात घंटे अगर आपने फिक्स किए हैं तो वो सात घंटे आपको रोज़ देने ही है, हर हालत में देने। ऐसे दिन एक दिन आपने पंद्रह घंटे पढ़ाई कर ली, दूसरे दिन आप पढ़ ही नहीं रहे, दो तीन दिन फिर रेस्ट मार लिया, तो ऐसे नहीं करना है आपको। एक मैंने गाइडेंस वीडियो बनाया था कि आपको कैसे अपनी प्रिपरेशन करनी है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको चलना है। ऐसे नहीं किसी दिन तो आप बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हो, किसी दिन पढ़ ही नहीं रहे हो। हाँ ये है कि महीने में एक दो दिन आप चीट डे रख सकते हो कि अभी हमें थोड़ा पढ़ रिलैक्स चाहिए, थोड़ा घूम सकते हो, मूवी वगैरह देख सकते हो, फ़ोन चला सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, आपका माइंड फ्रेश हो वो आप कर सकते हो। लेकिन ऐसे नहीं कि बिल्कुल पढ़ाई ही छोड़ दी, कुछ दिन तो बहुत ज़्यादा पढ़ लिया, किसी मंथ आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा, ऐसा नहीं करना, क्योंकि आपके पास चार महीने चार महीने जी जो अपना पूरे ताकत लगा दो उसके अंदर कि अब बहुत अच्छे से हमें अपना क्रैक करना ही है। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो इससे आपके माता पिता का नाम रोशन होता है, आपके टीचर्स का नाम रोशन होता है, जिससे आपको भी बहुत अच्छी खुशी मिलती है। अंदर से सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है उसका लेवल जो है बहुत हाई लेवल पे चला जाता है कि यस हमारा हो गया, हमने करके दिखाया है। जो लोग बोल रहे थे कि हम नहीं कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, एक साल हो गए इसको प्रिपेयर करते हुए, तो लोगों का काम क्या है बोलना। आप अच्छा करोगे तो भी बोलेंगे, आप बुरा करोगे तो भी बोलोगे, आपका क्रैक हो जाएगा तो भी यही बोलेंगे एक साल लगा दी। हमारे पास में एक लड़का था, उसने तो छः महीने में कर दिया था। तो उनको थोड़ी पता है हमारे माइंड कैसे काम करता है। उसके लिए आपको ही पता है कि आप कैसे हो, आपका लेवल कितना है, कितनी चीज़ों को कितने टाइम में गेन करता है। हर किसी का माइंड एक जैसा नहीं हो सकता है। कोई बच्चा एक क्लास में तीस बच्चे होते हैं तो सभी की तो फर्स्ट रैंक नहीं आती और सभी फेल भी नहीं होते, सभी सेकंड नहीं आते। तो सबका जो उसमें जो आप क्लास में देखते हो कुछ बच्चे फर्स्ट आते हैं, कुछ सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, जितने बच्चे होते हैं उसके अकॉर्डिंग उनका रैंक चलता है। तो यही है यहाँ पर भी, जिनको बहुत अच्छा उन्होंने गेन कर लिया, पढ़ लिया, तो उनका माइंड अच्छा चल रहा है तो उनका सिलेक्शन हो गया। अब ऐसे नहीं कि आपका होगा ही नहीं, नेक्स्ट टाइम आप उससे भी बेटर करके दिखाओगे, उनसे भी अच्छी रैंक के साथ आप पास होगे। ऐसा तो है नहीं आप होगे नहीं, आप पागल हो, ऐसा तो है ही नहीं, क्योंकि आप यहाँ तक पहुँचे हो तो आप में है तो सही ना, वो क्वालिटी तो है कि आप कर सकते हो। लेकिन ऐसे है कि अभी आपके अंदर थोड़ा सा कम नॉलेज है, आप उसे थोड़ा और गेन कीजिए और बहुत अच्छे से कीजिए, बहुत अच्छे से आपका सिलेक्शन होगा। I hope आपको जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है वो समझ में आई होगी। फिर भी कोई डाउट है, कोई गाइडेंस लेनी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। एंड जिनका सिलेक्शन हो गया वापस से उनको मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस बोल रही हूँ, बहुत अच्छे से आपने करके दिखाया है, अपने मम्मी पापा का नाम रोशन किया है, अपने टीचर्स का किया है, जो भी जिसको भी आप मानते हो उनका नाम रोशन किया है। Thank you.